ज्ञानवापी मामले में आज फैसला आया है। UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री Anil Rajbhar जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सर, ज्ञानवापी का फैसला आया है, सुनवाई योग्य माना है कोर्ट ने उसको, क्या कहेंगे?
देखिए, विपक्ष को अब तो स्वीकार कर लेना चाहिए कि सत्य ही शिव है और शिव ही सत्य है, और इस पर भी किसी प्रकार का कोई प्रश्न खड़ा करे तो मैं समझता हूं कि देश की व्यवस्था पर और देश की न्यायपालिका पर ऐसे लोगों का कोई भरोसा नहीं है। किसी को कुछ कहना है तो माननीय न्यायालय तो अवसर देने का माननीय न्यायालय ने फैसला कर लिया। भाई हाँ, ये हम ही लोग क्यों स्वागत कर रहे हैं? काशीवासी ही क्यों, प्रदेश के ही लोग क्यों, पूरे देश के ही लोग क्यों, शिव भक्त ही क्यों? सबको स्वागत करना चाहिए। माननीय न्यायालय ने तो सबको सुनने का फैसला एक तरीके से किया है। जिसको जो कुछ कहना है माननीय न्यायालय के सामने जाए। जनभावनाओं का आदर किया है माननीय न्यायालय ने और उनके फैसलों का हम लोग अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं।
तो कौन नहीं स्वीकार कर रहा इस फैसले को, कौन खुश नहीं है? आपने तो इनडायरेक्टली विपक्ष पे निशाना साध दिया।
हाँ बिल्कुल, समाजवादी पार्टी के मुखिया का ट्वीट आ रहा है और लोग भी तरह-तरह की बात कर रहे हैं, तो इन बातों से ऊपर उठना चाहिए। भारत की न्यायपालिका ने अपने, अपने आप को तो प्रमाणित कर दिया अयोध्या जी के मामले पर, पूरा देश ने लो-, पूरी दुनिया ने लोहा मान लिया। 500 वर्ष पुराने विवाद को जिस तरह से भारत की न्यायपालिका ने उसका समाधान दिया, उसका सम्मान आज पूरे दुन-, पूरी दुनिया कर रही है। तो न्यायपालिका पर लोग भरोसा रखें। अब माननीय न्यायालय ने कहा क्या है? माननीय न्यायालय तो अवसर दे रही है ना, आपको भी कुछ कहना है तो माननीय न्यायालय के पास जाइए। बाकी मैं शिवभक्तों की मन की बात और जनभावनाओं का जिस तरह से आदर माननीय न्यायालय ने किया है, हम लोग अभिनंदन करते हैं।
उलेमा जो है वो तमाम तरह की बातें कर रहे हैं और साथ ही साथ अपील भी की है उन्होंने लोगों से कि किसी तरह का हिंसा न भड़के। तो क्या इस तरह की भी आशंका UTTAR PRADESH में पनप रही थी क्या?
ना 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 ना, कहीं नहीं, कुछ नहीं। जब भगवान श्री राम की अयोध्या पर जब फैसला आया, उनके जन्मभूमि पर फैसला आया, तो आ-, ये भी उदाहरण है, पूरे दुनिया के सामने एक उदाहरण है कि 500 बरस पुराना विवाद आज समाधान उसका हुआ हो और एक भी कहीं से किसी भी प्रकार की अशांति की कोई आवाज नहीं आई हो, पूरा देश ने, देश उसका गवाह है। तो UTTAR PRADESH के अंदर तो सवाल ही नहीं है, काशी के अंदर तो सवाल ही नहीं है कि कहीं से कोई अशांति पैदा हो जाए।
2024 के मकर संक्रांति पे उद्घाटन होने जा रहा है, तो रामलला विराजमान किए जाएंगे उसी जगह पे।
तो अच्छा है, स्वागत है, अच्छी तारीख है, शुभ दिन है, आप पूज्य प्रधानमंत्री जी के हाथों से जब भव्य मंदिर उद्घाटित होगा तो निश्चित तौर पर वो ऐतिहासिक तारीख होगी हम सब लोगों के लिए, तो उससे बड़ा कोई दिन हो ही नहीं सकता।
तो इस पे भी सवाल, 2024 में चूंकि चुनाव भी हैं, तो अब की क्या फिर राम नाम का सहारा लेके भारतीय जनता पार्टी नैया पार करेगी?
देखिए, इन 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 बातों को कहने से, वो तो पहले धारा 370 को भी कहते थे कि जब चुनाव आता है तब भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते हैं, और इसको कब खत्म किया भारतीय जनता पार्टी ने? कोई चुनाव था क्या किसी प्रदेश में, किसी देश के किसी हिस्से में कोई चुनाव था? नहीं था चुनाव। तो चुनाव को ध्यान में रखकर भारतीय जनता पार्टी और हमारी सरकारें कोई फैसला नहीं किया करती।
तो आज के फैसले का स्वागत है।
बिल्कुल स्वागत है। जनभावनाओं का आदर किया है माननीय न्यायालय ने। हम उनकी फैसलों, उनके फैसलों का हम लोग सम्मान करते हैं। हम लोग आह्लादित हैं और प्रसन्न हैं पूरी तरीके से।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना Anil Rajbhar जी को, बड़ी ही साफगोई से अपनी बातें कही और सा ये कहा कि जो न्यायालय का फैसला आया है उसमें साफ तौर पर सभी पक्षों को अपनी अपनी बातें रखने के लिए कहा गया है। जिसको जो भी आपत्ति हो न्यायालय में अपना फैसला करे, अपनी बातें रखे और उसी आधार पर फैसला होगा। सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।